Hello everyone, welcome back to full stack web development course using React JS and Spring Boot. So guys, पिछले वीडियो में हमने आ, सारे क्रड ऑपरेशन देखे थे, ठीक है। एंड टुडे इस वीडियो में क्या करेंगे कि यूज़र की एपीआई बनाएंगे। आ, पिछले वीडियो में गाइस हमने जो बिजनेस लॉजिक था एंड एंड पॉइंट्स था हमारा वो सारा एक ही फाइल में यहाँ पर आ, लिख दिया था। अब इस वीडियो में इसको थोड़ा स्ट्रक्चर करेंगे, ठीक है। इसके आ, इसके बिजनेस लॉजिक के लिए अलग क्लास बनाएंगे, सर्विसेज वगैरह, इसके बाद service का इम्प्लीमेंटेशन करेंगे, ठीक है। एंड फाइनली गाइस यूज़र की एपीआई इस वीडियो में हम कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। सो यूज़र की एपीआई में आ, कौन-कौन सी चीज़ें आएगी वो भी मैं एक बार आपको बता देता हूँ। लाइक रजिस्टर यूज़र, इसके बाद find user by ID, find user by email, follow user, unfollow user भी आ जाएगा इसमें। इसके बाद यूज़र को सर्च करने के लिए एंड यूज़र को अपडेट करने के लिए, ठीक है। आ, इतनी चीज़ें हम करेंगे। बाकी की ये जो find user by profile J W T है, पासवर्ड को अपडेट करने के लिए एंड सेंड पासवर्ड ईमेल, वो सारी चीज़ें हम जब uh, इसके स्प्रिंग सिक्योरिटी इसमें इंक्लूड करेंगे तब करेंगे, ठीक है। अब तक के लिए इतनी एपीआई जो है वो हम यूज़र की बना लेंगे। Okay, so now guys without wasting any time let's get started. So मैं आ चुका हूँ अपने एस टी एस I D में एंड यहाँ से what I am gonna do, यहाँ पर एक नया पैकेज क्रिएट करूँगा सर्विसेज के लिए, ठीक है। So let me go to new package and here I need to give service, service, okay, and inside it I will create a new interface. Interface create करूंगा पहले तो, uh, जिसका नेम मैं दूंगा user service, user service, okay. And यहाँ पर uh, सारे मेथड्स मैं गाइस लिख लूंगा। सो पब्लिक यूजर, पहले तो यूजर को क्रिएट करने के लिए, मे बी यूजर को रजिस्टर करने के लिए भी आप कह सकते हैं, ठीक है। So let's write it. So what I am gonna do here, user and register user दे देते हैं, ठीक है, रजिस्टर यूजर एंड यहाँ पर यूजर लेना पड़ेगा, ठीक है, जो कि फ्रंट एंड से आएगा। एंड इस यूजर को गाइस मुझे हाँ ऐसे इंपोर्ट करना है, ठीक है। अब यहाँ पर रजिस्टर यूजर के बाद दूसरी कौन सी है, let's check, find user by ID, find user by email and follow user. So let's write it, find user by आईडी, ठीक है, ये अभी यूज़र ही रिटर्न करेगा। एंड यहाँ पर मुझे इंटीजर में यूज़र आईडी देनी पड़ेगी। एंड अब public find user by email, ठीक है, ईमेल से भी हम यूज़र को फाइंड करेंगे। सो, यहाँ पर मुझे देना पड़ेगा string and email. Okay, then, uh, follow unfollow दोनों के लिए एक मेथड रहेगी। सो, इसमें जब हम फॉलो करेंगे, so what I am gonna do here, यहाँ पर मैं चलो यूज़र ही रिटर्न कर दूंगा एंड, uh, फॉलो यूज़र दे देता हूँ, ठीक है। एंड, uh, इसके बाद यहाँ पर मुझे दो चीज़ें चाहिए होगी, एक तो किस यूज़र को फॉलो करना है एंड एक कौन सा यूज़र फॉलो करेगा, ठीक है। So user one, user I D one integer दे देता हूँ, ठीक है, integer user I D one and integer user I D two, ठीक है, ये चीज़ मैं यहाँ पर दे दूंगा। फॉलो यूज़र आ चुका। अब पब्लिक यूज़र एंड यहाँ पर मैं दे दूंगा update user, हाँ, सो अपडेट यूज़र एंड यहाँ पर भी मुझे यूज़र देना पड़ेगा, that's it. और कुछ है क्या? Let me check, find you, हाँ I guess search user बचा है, ठीक है। सो सर्च यूज़र को भी मैं यहाँ पर डिफाइन कर दूंगा। अब सर्च यूज़र में गाइस लिस्ट ऑफ यूज़र आएंगे, ठीक है, मल्टीपल users होंगे। सो यहाँ पर मैं सर्च यूज़र दे देता हूँ। अब सर्च यूज़र में क्वायरी देनी पड़ेगी, ठीक है, क्वेरी, ठीक है, क्वायरी में जो भी होगा उससे रिलेटेड यूज़र फाइंड करेगा ये। सो क्वायरी, क्वायरी जो है वो स्ट्रिंग रहेगी, ओके। अब स्ट्रिंग क्यों? क्योंकि कुछ यूज़र नेम से फाइंड करेंगे, कुछ फर्स्ट नेम से फाइंड करेंगे, कुछ लास्ट नेम से, और मे बी अगर ईमेल भी देता है तब भी हमें वो यूज़र दिखाना है, ठीक है, कोई ईमेल से भी सर्च कर सके यूज़र को, या ठीक है। सो ये तो हो गया हमारा इंटरफेस। अब इसके लिए गाइस हमें लिखना पड़ेगा, आ, सर्विसेज, service लिखनी पड़ेगी। So what I am gonna do here, new class and यहाँ पर लिख दूंगा user service implementation, user service implement, implementation, ओके, एंड ये इम्प्लीमेंट्स करेगा यूज़र service को। सो यहाँ पर मुझे इम्प्लीमेंट्स करना पड़ेगा एंड यहाँ पर देना पड़ेगा यूज़र service. ओके, ऐसे दे देना है। इसके बाद गाइस अब, अब आप यहाँ पर देखेंगे तो मुझे कुछ एरर सी लाइन आ रही है। जब मैं इस पर होवर करूँगा तो ये मुझे बोलेगा ऐड अनइम्प्लीमेंटेड मेथड। तो जैसे मैं इस पर क्लिक करूँगा तो सारी मेथड मेरी यहाँ पर आ जाएगी जो मैंने यूज़र service में डिफाइंड की थी। अब इसका इम्प्लीमेंटेशन हम यहाँ पर लिखेंगे। वन मोर थिंग गाइस, क्योंकि ये ना एक बिजनेस क्लास मतलब बिजनेस लॉजिक होने वाला है, बिजनेस क्लास लॉजिक होने वाला है। इस क्लास के अंदर हम आ, सारा अपना बिजनेस लॉजिक लिखने वाले हैं। सो इसको मुझे service से एनोटेट करना पड़ेगा, ठीक है, service से एनोटेट करना पड़ेगा। ओके, एंड इसके बाद यहाँ पर मुझे यूज़र रिपोजिटरी की एक ज़रूरत पड़ेगी। So user repository, user repository, okay, and इसके बाद इसको मुझे एनोटेट करना पड़ेगा ऑटो वायर्ड से, auto wired, alright. And user repository को यहाँ से मैं आ, कर दूंगा इंपोर्ट। That's it guys. अब क्या करेंगे, रजिस्टर यूज़र का जो लॉजिक है वो ऑलरेडी हमने यूज़र कंट्रोलर में लिखा हुआ है। सो यहाँ से मैं करूँगा कॉपी, इसको यहाँ से मैं कर लूँगा कॉपी एंड यहाँ पर आके पेस्ट कर दूंगा, ठीक है। एंड यहाँ पर रिटर्न कर दूंगा saved user. Okay, control S करूँगा, हाँ, इसको एक बार रीरन करके सभी फाइल्स सेव्ड कर लेते हैं, ठीक है। ऑलराइट, अब वापस मैं जाऊंगा यूज़र कंट्रोलर में एंड यहाँ पर अब मैं क्या करूँगा कि यूज़र service जो अभी अभी मैंने बनाई है उसको इंपोर्ट करूँगा, यूज़र service, एंड इसको एनोटेट करूँगा ऑटो वायर्ड से, इसको कर लूँगा सेव्ड। अब क्या करूँगा, ये जो बिजनेस लॉजिक मैंने यहाँ पर लिखा है ना, इसकी अब मुझे ज़रूरत नहीं है। सो इसको मैं यहाँ से रिमूव कर सकता हूँ, यहाँ पर इसको भी रिमूव करूँगा and instead of user repository I will use here user service. So user service dot, इसके अंदर गाइस हमने मेथड लिखी थी registered user. So registered user मुझे यहाँ पर मिल जाएगा एंड इसमें मैंने यूज़र दे दिया एंड that's it guys. अब दो लाइन में यहाँ पर हमारा काम हो जाएगा ख़त्म। ओके, क्रिएट यूज़र में अब मैं इसको कंट्रोल एस करूँगा And let me check here. Okay, हमारे पास कोई एरर नहीं है, ठीक है। सो ये फर्स्ट हमारा कंट्रोलर कंप्लीट हुआ गाइज। अब ना हमारा कोड एकदम क्लीन लग रहा है, हमारा लॉजिक अलग है, हमारा एंड पॉइंट अलग क्लास में है एंड सारे लॉजिक्स भी अलग फाइल में चले जाएंगे, ठीक है। अब अगर मैं इसको आ, कोई नया यूज़र क्रिएट करने की ट्राई करता हूँ, let me do it. So अगर सीता को मैं क्रिएट करूँ एंड अब की बार इसको मैं आईडी फाइव देता हूँ, ठीक है, ठीक है। सो ये यूज़र मेरे पास क्रिएट हो चुका है एंड गेट ऑल यूज़र्स में फ़िलहाल आप देख सकते हैं मेरे पास दो यूज़र्स हैं एंड तीसरा भी मैं यहाँ पर आ जाएगा, फाइव आईडी जिसकी फाइव है, ठीक है। तीसरा यूज़र भी आ चुका है जैसे मैंने इसको रीरन किया। ऑलराइट गाइस, सो हमने इसको ना स्ट्रक्चर बना दिया, फिर भी ये वर्किंग फाइन, मतलब फाइन वर्क कर रही है, ठीक है, एकदम से। ऑल राइट गाइस, अब क्या करेंगे, आ, बाकी की जितनी भी मेथड्स है वो सारी ऐसे ही इम्प्लीमेंट कर लेंगे। Find user by ID, so मैं जाऊंगा यूज़र कंट्रोलर में, find user by ID. So इसका सारा का कोड मैं यहाँ से कंट्रोल एक्स कर लूँगा एंड यहाँ पर पेस्ट कर दूँगा। हम्म, अच्छा, यहाँ पर मुझे देनी पड़ेगी यूज़र आईडी, ओके, एंड यहाँ पर भी मुझे देनी पड़ेगी यूज़र आईडी। यहाँ पर थ्रो डिक्लेरेशन मुझे ऐड करना पड़ेगा, ठीक है। इसके अलावा मैं यहाँ से भी ऐड एक्सेप्शन कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर मुझे थ्रोज करना पड़ेगा एक्सेप्शन ऑफ कोर्स। एंड अब आप अगर देख रहे हैं तो मेरे पास अब कोई एरर नहीं है, that's it. Okay, अब find by email, so find user by email के लिए हमने कुछ नहीं किया था, नहीं किया था तो वो हम यहाँ पर कर लेंगे। इसके बाद इन सभी को इम्प्लीमेंट करते हैं, ठीक है। गेट में get user by ID and इसके बाद ये अपडेट यूज़र का है, ठीक है। देखते हैं इसको। आ, पहले क्या करते हैं, find user by email. Okay, तो इसके लिए गाइस मुझे जाना पड़ेगा रिपोजिटरी में। अब क्योंकि एक मिनट मैं यहाँ पर आपको बताता हूँ, ठीक है। So user user equal to user repository dot find by. अब गाइस इसमें फाइंड बाय आईडी तो है, ठीक है, लेकिन फाइंड बाय ईमेल कहीं पर भी नहीं है। सो ये मेथड ना हमें बनानी पड़ेगी इसमें रिपोजिटरी में। सो मैं रिपोजिटरी में जाऊंगा यहाँ पर, एंड यहाँ पर हम लिख लेंगे पब्लिक, ये रिटर्न क्या करेगा, यूज़र रिटर्न करेगा। एंड इसका जो गाइस नेमिंग कन्वेंशन है ना मेथड का, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, वो क्रूशियल है, ठीक है। सो इसके लिए पहले आपको स्मॉल लेटर में लिखना है फाइंड बाय, ठीक है, फाइंड बाय आप करना चाहते हैं। अब इसके बाद आपको यहाँ पर फील्ड का नेम दे देना है, किस फील्ड के थ्रू आप फाइंड करना चाहते हैं। सो मैं ईमेल दूंगा एंड यहाँ पर मैं ऐसे दे दूंगा, now it will find. Okay, and यहाँ पर मुझे ईमेल भी देना पड़ेगा, so string email, okay, control S करूँगा। ऑलराइट, फाइंड बाय देना है, इसके बाद फील्ड का नेम देना है, किस फील्ड के थ्रू आप फाइंड करना चाहते हैं। एंड वन मोर थिंग कि ये जो फील्ड है वो कहाँ से आएगी। सो ये जो फील्ड है वो आएगी आपके मॉडल में से, आपके मॉडल में आपने जो भी फील्ड डिफाइंड की है वो फील्ड आएगी, ठीक है। सो यहाँ पर मैंने ईमेल दिया हुआ है, सो मैं ईमेल कुछ इस तरह लिख लूँगा। अब इसके बाद मान लो आप फाइंड बाय फर्स्ट नेम देना चाहते थे, तो ईमेल को हटा के यहाँ पर फर्स्ट नेम भी दे सकते हैं, ठीक है। सो ये भी वर्क करेगा गाइज, ओके, लेकिन हमें फर्स्ट नेम के थ्रू फाइंड नहीं करना है, ईमेल के थ्रू करना है। तो यहाँ पर मैं ईमेल दूंगा, ठीक है, कैमल केस में रहेगा गाइस ये मेथड का नेम, सो ध्यान में रखिएगा। इसके बाद आप पासवर्ड से भी फाइंड कर सकते हैं, लास्ट नेम से भी फाइंड कर सकते हैं गाइस, ठीक है। एंड आईडी से तो है ही हमारे पास ऑलरेडी, सो आईडी की कोई ज़रूरत नहीं है। अब गाइस अगर मैं इसको आ, देखता हूँ तो आप यहाँ पर देख सकते हैं फाइंड बाय ईमेल मेरे पास आ चुका है एंड यहाँ पर मैं ईमेल दे सकता हूँ। एंड now इस यूज़र को मैं यहाँ से रिटर्न कर दूंगा। ओके, सो ये मेरी मेथड हो चुकी कंप्लीट। अब follow user, alright, so follow user में क्या करेंगे कि जो हमारा, हाँ यहाँ पर हम फील्ड डिफाइन करेंगे। सो प्राइवेट स्ट्रिंग फॉलोअर्स, अब फॉलोअर्स में यूज़र के जितने फॉलोअर्स होंगे वो आ जाएंगे। इसके बाद प्राइवेट, एक्चुअली यहाँ पर स्ट्रिंग नहीं होगा, है ना, लिस्ट ऑफ यूज़र आईडी रहेगा, मतलब इंटीजर।
इंटीजर फॉलोइंग्स, इसकी फॉलोइंग्स यहाँ पर आ जाएगी, ठीक है। लिस्ट को इंपोर्ट कर लेते हैं। यहाँ पर भी गाइस मैं यही सेम चीज़ दे दूंगा, इसको कॉपी करके control V, okay. And gender भी दे सकते हैं guys, string gender, alright. So followers में गाइस uh, इसके फॉलोवर यूज़र की आईडी uh, यहाँ पर ऐड कर देंगे एंड फॉलोइंग्स में फॉलोइंग यूज़र की आईडी ऐड कर देंगे, ओके। अब इसके लिए गेटर सेटर मेथड्स जनरेट कर सकते हैं यहाँ से। So let me go to source and generate getter setter methods. इन तीनों को सिलेक्ट कर लेंगे एंड जनरेट पे क्लिक करेंगे। Then इसके बाद ऑल आर्ट्स कंस्ट्रक्टर भी जनरेट कर लेंगे। So generate constructor using fields. इसके बाद इसको करेंगे update. Now let me go to user implementation, okay, follow user. अब करते हैं फॉलो यूज़र को। So follow user, user ID one and user ID दो हमने यहाँ पर दी हुई है। अब यूज़र आईडी वन का मतलब ये है कि ये जो यूज़र वन है वो यूज़र टू को फॉलो करना चाहता है, ठीक है। आप कुछ इस तरह से समझ लीजिए। दोनों यूज़र में यहाँ पर यूज़र वन यहाँ से फाइंड कर लेता हूँ, ठीक है। So find by ID, find user by ID, ये मेथड गाइस हमने यहाँ पर डिफाइंड की है ना, फाइंड यूज़र बाय आईडी। अब इसी मेथड को यहाँ पर हम यूज़ कर लेंगे। बार बार हमें यूज़र रिपोजिटरी का यूज़ करके वो ऑप्शनल वगैरह देने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्ट हम यहाँ से कर सकते हैं, ओके। एंड uh, इस पर अगर मैं होवर करूँगा तो यहाँ पर एक्सेप्शन ऐड कर देता हूँ, ठीक है, ताकि ये हमारा प्रॉब्लम चला जाए। अब इसको मैं सेव करूँगा, यूज़र service implementation में वापस आऊँगा एंड यहाँ पर user two equal to find user by ID and इसमें यूज़र आईडी वन दे देंगे, सॉरी टू ही देनी है, पहले वाले में वन देनी थी। Okay, let me check, change it, user one and two आ गया। अब क्या करेंगे कि यूज़र वन जो है वो यूज़र टू को फॉलो करना चाहता है, ठीक है। अगर यूज़र वन यूज़र टू को फॉलो करना चाहेगा, सो यूज़र टू जो है वो अपडेट होके इसके जो फॉलोवर्स है इसमें यूज़र वन को ऐड कर देंगे। So get followers अब यूज़र वन यूज़र टू को फॉलो करेगा तो क्या होगा कि यूज़र टू के फॉलोवर्स में ये ऐड हो जाएगा। So dot add user one dot get I D, ठीक है, पहले यूज़र की आईडी इसमें ऐड कर देंगे। अब पहला यूज़र दूसरे यूज़र को फॉलो करेगा तो पहले यूज़र की फॉलोइंग्स में दूसरे यूज़र की आईडी चली जाएगी। सो, वो भी यहाँ से कर देते हैं, user one dot get followings, followings dot add user one, sorry user two dot get I D, हाँ user two dot get I D, that's it. Okay, अब user two and user one दोनों को हमने गाइज यहाँ पर अपडेट किया है, तो दोनों को सेव करना पड़ेगा of course. So what I am gonna do here, user repository dot save user one and user repository dot save user two. Okay, and return में गाइस यूज़र वन फॉलो करना चाहता था तो हम यूज़र वन को ही यहाँ पर देंगे, ठीक है। Okay, all right guys, so ये फॉलो यूज़र की एपीआई हो चुकी कंप्लीट। अब करते हैं अपडेट यूज़र की। सो, वापस मैं जाऊंगा यूज़र कंट्रोलर में एंड ये अपडेट यूज़र है, ठीक है। सो, इसका सारा लॉजिक यहाँ से मैं कट कर लूँगा एंड अपडेट यूज़र में यहाँ पर दे दूंगा, control V. Alright, one more thing guys, यहाँ पर मुझे आईडी भी देनी पड़ेगी कि किस यूज़र को मैं अपडेट करना चाहता हूँ, ठीक है। सो इंटीजर यूज़र आईडी यहाँ पर दे देते हैं, कंट्रोल एस करते हैं एंड यहाँ पर यूज़र आईडी दे देंगे। So integer and user ID. इसके बाद ये मुझे ऐड थ्रो डिक्लेरेशन बोल रहा है, सो मैं ऐड कर दूंगा। इसके बाद यहाँ से भी ऐड कर दूंगा, सो इसमें भी आ जाएगा, ठीक है। अब इसको भी सेव कर लूँगा एंड इसको भी सेव कर दूंगा।
ओके गाइस, सो ये अपडेट यूज़र का हमने पिछले वीडियो में बनाया था, वही है, कुछ चेंजेस वगैरह नहीं किया है। Okay, and, uh, yeah so now let's move to the next part and that is nothing but search user. Okay, तो सर्च यूज़र के लिए भी गाइस मुझे एक रिपोजिटरी में एक मेथड बनानी पड़ेगी। So what I am gonna do here, public, and it will list, uh, it will, uh, return list of user. Of course guys जब मैं राम लिखूंगा, ठीक है, सो मे बी, uh, दस यूज़र के सेम नेम हो राम, और मे बी कोई अरोरा करके मैं, uh, लास्ट नेम देता हूँ, तो मे बी दस, दस पच्चीस यूज़र के सेम, uh, लास्ट नेम हो सकता है, ठीक है। सो इसलिए यहाँ पर लिस्ट ऑफ यूज़र आएगा। मेथड का नेम दूंगा मैं search user, search user, and यहाँ से मैं, आ, यहाँ पर मैं दूंगा, हम्म, मुझे कुछ पराम्स में यहाँ पर देना पड़ेगा, param and, uh, string and query, ठीक है, जो भी क्वायरी रहेगी वो मुझे यहाँ पर देनी पड़ेगी। अब पराम को गाइस मुझे यहाँ पर, uh, इंपोर्ट करना पड़ेगा, so let me import it. हाँ, अच्छा ये इंपोर्ट तो हो चुका, लेकिन ये क्या बोला, add missing attributes. Okay, let me add attributes as well, so query दे देता हूँ, ठीक है, ऑलराइट। एंड अब लिस्ट को भी इंपोर्ट कर लेता है, लिस्ट, लिस्ट ऑफ यूज़र, अच्छा लिस्ट, ओके यहाँ पर है, ऑलराइट, लिस्ट को भी इंपोर्ट कर दिया। ओके, अब गाइस यहाँ पर मैंने क्वायरी पराम्स क्यों दिया है वो अभी के लिए भूल जाए आप, केवल स्ट्रिंग एंड क्वायरी वो याद रखिए, जैसा यहाँ पर दिया था वैसे ही मैंने यहाँ पर दिया, इसको मैं आपको बताता हूँ आगे, ठीक है। अब यहाँ पर गाइस मुझे क्वायरी लिखनी है, ठीक है, सो वो कैसे लिखेंगे, यहाँ पर क्वायरी से मुझे इसको एनोटेट करना पड़ेगा। इसके बाद इसके अंदर डबल कोड में यहाँ पर हम क्वायरी लिख सकते हैं। So what I am gonna write here, select star from, okay, select star, star मतलब सभी रिकॉर्ड्स चाहिए मुझे, किस में से चाहिए, सो यूजर मॉडल्स में से चाहिए। Select star और मे बी सिलेक्ट स्टार ना देके यहाँ पर सिलेक्ट यू दे सकते हैं, ठीक है, क्योंकि मुझे यूज़र में से चाहिए। Select U from user U and where, इसके बाद कंडीशन आएगी वेयर यू डॉट, पहले तो फर्स्ट, फर्स्ट नेम में चेक करेंगे कि ये जो क्वायरी यूज़र ने पास की है वो फर्स्ट नेम से रिलेटेड है क्या। सो फर्स्ट नेम लाइक देंगे, इसके बाद सर्च के लिए गाइस लाइक होता है, ठीक है। इसके बाद परसेंटेज के अंदर यहाँ पर मुझे देना है क्वायरी, ठीक है। इस क्वायरी जो यहाँ पर है इसको मैं एक्सेस कैसे कर सकता हूँ? सो इस तरह कुछ कॉलन देके मैं यहाँ पर क्वायरी को एक्सेस कर सकता हूँ। अब फर्स्ट नेम अगर मैच होता है, ठीक है, तो मुझे वो दे दो, ये मैं यहाँ पर बोलना चाहता हूँ। इसके बाद और अगर फर्स्ट नेम नहीं होता लेकिन लास्ट नेम होता है तब भी दे दो, तो मैं क्या यहाँ पर दूंगा कि और यू डॉट लास्ट नेम, ठीक है, इसमें भी लाइक दूंगा एंड then यहाँ पर मैं दे दूंगा क्वायरी। क्वायरी का स्पेलिंग यहाँ पर मिस हुआ था, ओके, क्वायरी, क्वायरी। और वन मोर थिंग गाइस, यहाँ पर जो क्वायरी है एंड यहाँ पर जो क्वायरी है, इन दोनों का, इन दोनों का स्पेलिंग मैच होना चाहिए, एग्जैक्ट मैच होना चाहिए, ठीक है। कैमल केस में है तो कैमल केस में लिखिए, स्मॉल में है तो स्मॉल में लिखिए, अपर केस में है तो अपर केस में लिखिए एंड लोअर है तो लोअर लिखिए, ठीक है। एग्जैक्ट मैच होना चाहिए। इट्स, it's a variable, आप इसको वेरिएबल कह सकते हैं। वेरिएबल का नेम एग्जैक्ट सेम होना चाहिए, otherwise it will not work. अब ईमेल का भी यहाँ पर दे देंगे और u dot email like and यहाँ पर ईमेल दे देंगे, ठीक है, हाँ सॉरी क्वायरी। अब गाइज यहाँ पर मैंने u dot first name दिया है, u dot last name दिया है एंड u dot email दिया है, तो इसको भी एक बार देख लेते हैं। हमने फर्स्ट नेम क्यों दिया है, क्योंकि ये हमारी फील्ड है, लास्ट नेम भी हमारी फील्ड है एंड ईमेल भी हमारी फील्ड है, ठीक है। जो हमारी फील्ड में थे वही यूज़ किया है। अगर इससे भी अगर ये मैच नहीं करता है, ठीक है, इसको you last name आपने यहाँ पर तो दे दिया लेकिन इसको यूज़र क्लास में से नहीं मिला लास्ट नेम, तब भी ये फिर से एक्सेप्शन थ्रो कर देगा। सो ध्यान में रखिएगा गाइज, यहाँ पर आप जिसमें से भी सिलेक्ट कर रहे हैं, लाइक यहाँ पर मैं यूज़र में से सिलेक्ट कर रहा हूँ तो वो यूज़र क्लास में जाएगा एंड लास्ट नेम में चेक करेगा। इसके बाद फर्स्ट नेम में चेक करेंगे एंड इसके बाद ईमेल में चेक करेगा, ठीक है। सो ये चीज़ें हैं। Now let me rerun it. सभी फाइल को मैं सेव कर लेता हूँ एंड एक मुझे एरर मिला है, वो है कंट्रोलर का, ठीक है। सो कंट्रोलर में जाऊँगा मैं, ओके, एंड अब ये जो डिलीट यूज़र है, चलो इसको रहने देते हैं। अपडेट यूज़र में what I am gonna do here, user updated user equal to user service, ठीक है। अब यूज़र service का यूज़ करेंगे। ऑफकोर्स यूज़र service के अंदर हमने अपडेट यूज़र के लिए एक मेथड बनाई थी जिसमें हमने यूज़र एंड यूज़र आईडी देना था, सो वो मैंने यहाँ पर दे दिया है एंड that's it. इसके बाद यहाँ पर हम रिटर्न कर सकते हैं अपडेटेड यूज़र, ओके। सेम चीज़ विथ यूज़र आईडी गाइस, यहाँ पर मैं एक यूज़र फाइंड करूँगा, user user and user service dot find by user ID, ये मेथड हमने बनाई थी एंड यहाँ पर मैंने आईडी दे दी एंड अब इसको कर देंगे रिटर्न, ठीक है। ऑलराइट, ये अपडेट यूज़र के लिए हो चुकी है। अब डिलीट यूज़र के लिए यहाँ से इसको रिमूव कर देते हैं, ठीक है, इसकी ज़रूरत नहीं है। सो डिलीट यूज़र को रिमूव कर देते हैं। हाँ, गेट यूज़र्स की भले रही यहाँ पर, रहने देते हैं इसको। ऑलराइट, अब follow user and search user दो हमारे पास नहीं है, so let's write public follow user जो है वो यूज़र रिटर्न करने वाला है, सो फॉलो यूज़र हैंडलर कुछ इस तरह रिटर्न नल। ओके, एंड यहाँ पर गाइस मुझे दो यूज़र आईडी देनी थी, एक तो कौन सा यूज़र फॉलो करना चाहता है एंड एक कौन से यूज़र को फॉलो करना चाहता है। अब गाइस ये पुट मेथड रहने वाली है, so let me give your put mapping. यहाँ पर मैं users दे दूंगा, इसके बाद पहले यूज़र वन दूंगा, user ID one, user ID one and इसके बाद यूज़र आईडी टू दे दूंगा, ठीक है। ये पहले वाला यूज़र दूसरे वाले को फॉलो करना चाहता है। अब इन दोनों को यहाँ पर एक्सेस करूँगा पाथ वेरिएबल का यूज़ करके।
एट द रेट मत भूलना guys, otherwise it will give you error. इसके बाद integer user ID one, then again path variable, इस बार यूज़र आईडी टू को एक्सेस करेंगे, so integer user ID two, ठीक है। ओके एंड गाइस ऐसे हम पाथ वेरिएबल को एक्सेस कर सकते हैं, मैंने बताया था आपको पिछले वीडियो में। सो या now let me write here user and user service, इसके अंदर हमने फॉलो यूज़र के लिए एक मेथड बनाई थी, ठीक है। इसमें user ID one and user ID two दी थी। अब इसके लिए हमें एक्सेप्शन भी थ्रो करना पड़ेगा यहाँ पर, so let's do it. And अब इस यूज़र को कर देंगे हम यहाँ पर return, that's it, control S. Okay, so जाऊँगा मैं यहाँ पर अपडेट यूज़र और फॉलो यूज़र, ये वाला, ठीक है, ये वाली मेथड अभी अभी हमने कॉल की है इसमें। अब करते हैं, बनाते हैं कंट्रोलर इसके लिए, सर्च यूज़र के लिए। एक्चुअली सर्च यूज़र के लिए यहाँ पर पहले तो हमें मेथड डिफाइन करनी पड़ेगी। So what I am gonna do, maybe method नहीं बट uh, हमारा जो बिजनेस लॉजिक है वो हमें यहाँ पर देना पड़ेगा। सो यूज़र रिपोजिटरी यहाँ पर मुझे देना है and search user by query, ठीक है, ऐसे दे देना है। अगर इसके बाद करूँगा इसको saved, and now let's go to user controller and let's create one controller for this as well. Uh, public, it will return a list of user guys, so we need to give here list of user and here search user, then यहाँ पर मुझे क्वायरी देनी है, ठीक है। सो वो पाथ वेरिएबल में से आएगी, पाथ वेरिएबल, और मे बी जो क्वायरी है वो हम रिक्वेस्ट पैरामीटर से भी ले सकते हैं। सो रिक्वेस्ट पैरामीटर, ऐसे हम रिक्वेस्ट पैरा, पराम दे सकते हैं। एंड इसके बाद यहाँ पर मुझे देना है क्वेरी, ओके, एंड then यहाँ पर स्ट्रिंग देना है एंड यहाँ पर जो भी कीवर्ड है, और मे बी इसको क्वेरी कहेंगे हम, चलो क्वेरी कह देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। एंड यहाँ पर मैं डिफाइंड करूँगा list of user, so list, यहाँ पर मुझे देना है users, user service dot search user, यहाँ पर देना है query and then return users and that's it. Okay, ये हमारा काम हो चुका। अब यहाँ पर मुझे इसको एनोटेट करना पड़ेगा गेट मैपिंग से, क्योंकि ये गेट मैपिंग होने वाली है guys. Okay, and, uh, end point इसको दे देंगे users एंड, uh, सर्च करके देते हैं, ठीक है। ओके, यूजर को सर्च करने के लिए है तो। ओके, एंड अब ये जो एपीआई है वो थोड़ी डिफरेंट होने वाली है guys. Uh, let me rerun it once and, uh, API को uh, क्या करेंगे कि चेक करेंगे। सो, इसने मुझे एक एरर दिया है, let's check what is that error. Hmm, okay, so error क्या है? Error creating bean with name user controller unsatisfied dependency express through field user repository. Error creating bean with name user repository defined. Enable JPA repository declared on JPA repository register dot enable JPA configuration could not create query or public abstract. अच्छा, search user validation failed for query for method public abstract. Okay, so ये बोल रहा है कि यहाँ पर आपने जो क्वेरी दी है इसमें कुछ तो झोलझाल है। क्या झोलझाल है? Let's check. Like then query, इसके बाद यहाँ पर भी क्वेरी एंड then यहाँ पर भी query. Okay, like u dot email like hmm select u from user u where u dot first name then last name, इसके बाद email. So I guess spell mistake नहीं है, लेट्स चेक एंड क्वेरी एक बार मैं यहाँ पर देख लेता हूँ। Select testing u from user u where u like or email like uh, repository Hmm so like like ये वाला, ठीक है, ये यहाँ पर नहीं आएगा। एंड एक बार इसको सेव करते हैं अब। I hope this time our error is got resolved. So let's rerun it once. Alright, बढ़िया गाइस। सो हमारा एरर जो, एरर जो था वो रिजॉल्व हो चुका है, ठीक है, हमारी क्वेरी में कोई दिक्कत नहीं है। Now let's go to Postman and check करते हैं। पहले तो सारे यूज़र को गेट करते हैं। ऑफ कोर्स सारे यूज़र गेट हो रहे हैं, no problem with all user. Okay, and अब यूज़र को अपडेट भी करके देखते हैं। हाँ, एक्चुअली मुझे यहाँ पर कोड विद जोश देना था, ठीक है। सो ओके, यूज़र भी अपडेट हो रहा है। गेट ऑल यूज़र्स में भी एक बार देख लेते हैं, कोड विद जोश आ चुका है, ठीक है। एंड डेटाबेस में भी लेट्स चेक वंस। सो यहाँ पर आप देख सकते हैं Code With Zosh name update हो चुका है। ऑल राइट, अब इसकी फॉलोइंग एंड फॉलोवर्स दोनों जो गाइस है वो फिलहाल के लिए नल है, ठीक है। सो लेट्स do this. पहले मैं ऐड रिक्वेस्ट करूँगा एंड यहाँ पर लिखूँगा फॉलो अनफॉलो यूज़र, ठीक है। यहाँ पर I guess मैंने फॉलो यूज़र के लिए नहीं बनाया है कंट्रोलर, राइट, सर्च के लिए ही बनाया है। ओके, बनाया है, ठीक है। तब मुझे यहाँ पर देना है follow. Okay, users follow and दो आईडी दे देनी है मुझे। सो यूज़र्स दो आईडी देनी है। सो uh, इसमें मैं क्या करूँगा कि ये जो हमारा गेट ऑल यूज़र्स है ना, इसमें ये पहला वाला यूज़र राम को फॉलो करेगा, ठीक है। कोड विद जोश जो है वो राम को फॉलो करेगा। सो, ऐसा कुछ मुझे देना है यहाँ पर फर्स्ट एंड यहाँ पर टू देनी है आईडी, बढ़िया। एंड uh, यहाँ पर हम पुट मैपिंग रखेंगे, ठीक है। Now let me hit and बढ़िया वाला exception can not invoke java.util.list and object because the return value type of get followers. Okay, नाउ यहाँ पर गेट फॉलोअर्स जो है वो फ़िलहाल के लिए एम्प्टी है। सो, मुझे सॉरी नल है। सो, ये नल नहीं होना चाहिए, एम्प्टी लिस्ट होना चाहिए। सो, यहाँ पर न्यू अरे लिस्ट क्रिएट कर देते हैं, ठीक है। इसको भी यहाँ पर न्यू अरे लिस्ट दे दूंगा मैं, कंट्रोल एस करूँगा एंड uh, एक बार और ट्राई करते हैं। Return value get follower, get followers is null. हाँ ठीक है, अब देखते हैं इसमें क्या है। हाँ ओके, इसमें तो नल ही आएगा फॉलोअर्स। हाँ I guess मुझे एक बार ना डेटाबेस ड्रॉप करना पड़ेगा गाइस, ठीक है। So let's drop the database once, और मे बी चेंज कर दे क्या, नहीं चलो डेटाबेस को ड्रॉप ही कर देते हैं once. So drop database Josh social and, uh, यहाँ पर दे देते हैं यूट्यूब। ये हमारे डेटाबेस को ड्रॉप कर देगा। अब क्रिएट भी कर लेते हैं, create database Josh social and YouTube, ठीक है। ये, अ, क्रिएट भी हो चुका है, सो जोश सोशल यूट्यूब। अब वंस इसको मुझे रीरन करना पड़ेगा, ठीक है, तब जाके ये सारे टेबल्स क्रिएट कर देगा इसके अंदर। अब टेबल क्रिएट होने के बाद मुझे एक यूज़र इसमें ऐड करना पड़ेगा। सो अभी तो मैं, अ, सीता को करता हूँ, इसके बाद, अ, यहाँ पर राम को करूँगा, राम अरोरा, एंड, अ, यहाँ पर मैं दे दूँगा सिक्स एंड इसका ईमेल भी चेंज कर दूँगा राम, ठीक है। इसको भी रन कर लेंगे। Alright, now let's check here, error, no database selected. So use Josh social and YouTube, ठीक है, इसको यूज़ करना पड़ेगा। Unknown database, okay, Josh social YouTube, Zosh सोसी सोशल, ओके। एंड अब देखते हैं यूज़र्स में मेरे पास दो बड़े बड़े फॉलोअर्स आ चुका है, ओके, सीता एंड राम, ठीक है, दो यूज़र मेरे पास है, इसका फर्स्ट नेम सीता, राम है, एंड जेंडर नल है अभी, लास्ट नेम ये है, पासवर्ड ये है, एंड दैट्स इट। इसका ईमेल नहीं है क्या? हाँ ओके, ईमेल भी यहाँ पर दिया हुआ है, आईडी यहाँ पर है, ठीक है। Now let's follow user को चेक करते हैं, फॉलो अनफॉलो यूज़र को। ओके, अब जैसे ही गाइस मैं इसको हिट करता हूँ एंड फिर से एक बार error, user not exist with ID one, of course guys, हाँ, अब वन और टू एग्जिस्ट नहीं है, सो हमें फाइव देना है। फाइव कौन सी, किसकी आईडी है? सो लेट्स चेक एक बार फाइव किसकी आईडी है। फाइव सीता की आईडी है एंड सिक्स राम की आईडी है। सो सीता जो है वो राम को यहाँ से फॉलो करेगी, ठीक है। सो जैसे मैं एंटर हिट करता हूँ एंड दैट्स इट गाइस, आप यहाँ पर देख सकते हैं इसकी फॉलोइंग्स में सिक्स आ चुका है। और अगर मैं आ, सिक्स को देखता हूँ, राम को, ठीक है, राम को यहाँ पर गेट करता हूँ तो देख सकते हैं राम के फॉलोअर्स में फाइव आईडी आ चुकी है, ठीक है। सो ये तो सक्सेसफुली वर्किंग फाइन। अब क्या करते हैं कि यूज़र को सर्च कर लेते हैं, ठीक है। फॉलो अनफॉलो का तो गाइस हो चुका, अब यूज़र को सर्च करते हैं। एंड डेटाबेस में भी गाइस एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ, ये बड़े बड़े एड्रेसेस आ रहे थे ना, अब एड्रेसेस नहीं आएंगे, इसके बजाय यहाँ पर आईडी आएगी। सो लेट्स चेक, अच्छा फिर भी ये एड्रेसेस के साथ आईडी आ रही है, ओके नो प्रॉब्लम, ठीक है नो प्रॉब्लम। ओके, मतलब अगर मैं गेट ऑल यूज़र्स भी करता हूँ, ठीक है, इसमें मेरे पास दो यूज़र्स हैं, सीता इसकी फॉलोइंग्स में सिक्स है एंड राम इसके फॉलोअर्स में फाइव है, ठीक है, चूँकि फाइव सीता की आईडी है। ऑल राइट, नाउ यहाँ पर यूज़र को सर्च करते हैं, सर्च यूज़र। अब गाइज ये जो सर्च यूज़र है ना, इसका एंड पॉइंट कुछ डिफरेंट रहने वाला, मीन्स इसकी जो एपीआई है वो थोड़ी सी डिफरेंट रहने वाली है। चाहूँगा मैं यहाँ पर गेट मैपिंग यूज़र सर्च, ठीक है, इसके बाद क्वायरी हमने यहाँ पर पास की है। So what I need to give here search and इसके बाद मुझे यहाँ पर क्वायरी देनी है। सो क्वायरी पैराम्स हम यहाँ पर दे सकते हैं, इसमें मैंने दिया है क्वायरी, ओके, एंड इसकी वैल्यू यहाँ से मैं दूंगा फ़िलहाल के लिए राम दे देता हूँ, ठीक है। And let's hit the API. Okay, so यहाँ पर सीताराम है इसलिए ये आया एंड इसका फर्स्ट नेम राम है इसलिए ये आ चुका है, ठीक है। लेकिन अगर मैं यहाँ पर केवल सीता देता हूँ तो केवल सीता का एक ही आएगा, ठीक है, एक ही यूज़र आएगा। सो गाइस हमारी सर्चिंग एपीआई भी वर्किंग फाइन, ये भी वर्क कर रही है। अगर मैं एस भी देता हूँ ना, ऐसा है तब भी ये वर्क करेगा, ठीक है। एंड अगर मैं आर ए देता हूँ, ठीक है, तो दोनों यूज़र आ जाएंगे, ठीक है, क्योंकि आर ए इसमें भी है एंड आर ए इसमें भी है और यहाँ पर भी है, ठीक है, इसलिए। ऑलराइट गाइस, तो ऐसे हमें सर्च एपीआई को टेस्ट करना है। सबसे पहले यूज़र सर्च, इसके बाद क्वेरी पैरामीटर लगाना है, क्वेरी इक्वल टू यहाँ पर हमारी क्वेरी की वैल्यू दे देनी, यहाँ पर भी दे सकते हैं एंड यहाँ पर भी दे सकते हैं, दोनों तरफ से वर्क करेगी, ठीक है गाइस। सो यहाँ पर हमारे यूज़र की एपीआई ख़त्म होती है गाइस। सक्सेसफुली हमने यूज़र को इम्प्लीमेंट कर लिया है, यूज़र की service को यहाँ पर इम्प्लीमेंट कर लिया है, इसके बाद यूज़र service को इसका इम्प्लीमेंटेशन भी यहाँ पर बना लिया, ठीक है। इसको service एनोटेशन से एनोटेट भी किया था। ऑलराइट, सो यूज़र की एपीआई गाइस यहाँ पर ख़त्म होगी। अब नेक्स्ट वीडियो में हम रिलेशन दिखेंगे, रिलेशन देखेंगे, one to many, many to one जो होता है ना, वो सारा रिलेशन हम नेक्स्ट वीडियो में देखने वाले हैं। And one more thing guys, video को like share, like share and comment करना मत भूलना। और अगर अभी तक आपने Playlist एक्सेस नहीं की है तो प्लीज़ एक्सेस कर लीजिए इसको, लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, ठीक है गाइस। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।